C20 में सिविल सोसाइटी से संबंधित 14 विषयों के विभिन्न मुद्दों पर चर्चा होगी। 2 दिन से मंथन के जो अमृत निकलेगा यह हमारा पॉलिसी पैक होगा। ऐसी जानकारी आयोजित पत्र परिषद के दौरान C20 के शेरपा डॉक्टर स्वदेश सिंह ने दी है।
पिछले 3 महीने से लगातार इस पर काम हो रहा है। nagpur में होने जा रहे C20 परिषद में देश विदेश से करीबन 300 प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं, जिसमें 25 प्रतिनिधि विदर्भ से है। सिन्हा ने कहा कि 20 से 22 मार्च तक होटल में आयोजित C20 परिषद में सिविल सोसाइटी संगठनों के विचारों को प्रस्तुत किया जाएगा। विश्व के नागरिकों की आकांक्षाओं को आवाज देने के लिए सिविल सोसाइटी संगठनों को एक मंच प्रदान करता है। C20 एक ऐसे विश्व की कल्पना करता है जहां व्यक्ति, परिवार, समाज, बाजार, राज्य आपसी संघर्षों में शामिल होने के बजाय एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं। हमारी प्रॉपर्टी G20 के पास रखेंगे। nagpur की धरती पर होने वाले मंथन से जो अमृत निकलेगा वह बहुत सकारात्मक होगा। इस दौरान PIB की अतिरिक्त महानिदेशक स्मिता शर्मा, किरण DS, Milind Arolkar, Pankaj Gautam, doctor Parineeti Phuke आदि मौजूद रहे।
पीछे भी मिलने हुआ था 3-4 मार्च को, तो हमने बताया था कि कैसे ये nagpur के लिए भी एक बड़ा अवसर है और देश के लिए तो बड़ा अवसर है ही कि देश के अलग अलग हिस्सों में ये G20 के मीटिंग्स हो रहे हैं। तो G20 की एक मिनिस्टीरियल ग्रुप्स होते हैं जो ऑफिशियल होते हैं, उसके साथ साथ इंगेजमेंट ग्रुप्स होते हैं जिसे हम C20 कहते हैं, और ऐसे ही यूथ 20 होता है, ऐसे ही W20 होता है। तो C20 यानी सिविल 20, उसकी मीटिंग अपने 20-21 मार्च को nagpur में होने जा रही है। उसके लिए पिछले 4 महीने से हम लोग सेक्रेटरिएट के नाते तैयारी कर रहे हैं। हमारी जो चेयर है वो माता अमृतानंदमयी है, विवेकानंद केंद्र हमारा एक प्रमुख सदस्य है और सत्संग फाउंडेशन है प्रमुख सदस्य। इसके अलावा एक स्टीयरिंग कमेटी होती है जिसमें पूरी दुनिया के से चुने हुए कुछ सिविल सोसाइटी के लोग होते हैं। इंटरनेशनल एडवाइजरी कमेटी होती है जिसमें से कुछ चुने हुए सदस्य होते हैं, और वर्किंग ग्रुप होते हैं। वर्किंग ग्रुप यानी कि कुछ विषय जो वो देश जिसके पास ये अध्यक्षता है वो उसमें से चुनता है प्रियोरिटी के बेसिस पे, वो भी हमने चुना। और ये सारी प्रक्रिया करीब 20 अक्टूबर के बाद से ही हमने चालू कर दी। और जब हम लोगों के पास 1 दिसंबर को अध्यक्षता आई और फॉर्मली, तब से काम थोड़ा तेज़ हुआ। 16 जनवरी को हम लोगों ने इसका इनॉग्रल किया और तभी हम लोग उसके बाद ये जो 20-21 मार्च को अब nagpur में इसकी इंसेप्शन सबमिट होने जा रही है, यानी कि जो पिछले 4 महीने में जो हमने प्रियोरिटी एरियाज़ लिए थे, करीब ऐसे 14 विषय हमने लिए थे, और एक G20 में एक फाइनेंस ट्रैक पैरेलली चलता है, तो उसके लिए फाइनेंस के इशू की क्लाइमेट फाइनेंस इशू है, ऐसे बहुत सारे दुनिया के विषयों में एक जो फाइनेंस का एंगल होता है उस पर भी चर्चा हम लोग करेंगे। तो ऐसे 14 एक 15 विषय लेके हम उस पर चर्चा करने वाले हैं अगले 2 दिन। हमने इसके लिए पिछले 3 महीनों में कॉन्सेप्ट नोट तैयार किया था। और किसी भी विषय का एक स्टेट का पर्सपेक्टिव होता है, एक बिजनेस पर्सपेक्टिव होता है और एक सिविल सोसाइटी का पर्सपेक्टिव होता है। तो सिविल सोसाइटी उस पर क्या सोचती है, यानी कि एनजीओ सेक्टर क्या सोचता है, डेवलपमेंट सेक्टर उस पर क्या सोचता है, उसको उस पर्सपेक्टिव के साथ आना, उस पर डॉक्यूमेंट तैयार करना, उस पर पॉलिसी ब्रीफ तैयार करना और फाइनली G20 की भाषा में उसे पॉलिसी पैक कहते हैं। वो पॉलिसी पैक जो G20 के राष्ट्राध्यक्ष यहाँ पे सितंबर में एकत्रित होने वाले हैं, उससे पहले G20 के लीडर्स को सौंपना कि ये सिविल सोसाइटी का एक पर्सपेक्टिव है, नज़रिया है, इसको जो G20 के जो सबसे पावरफुल जो देश है इस समय दुनिया के, उनको इसको उस नज़रिए को शामिल करना चाहिए। और उसमें से कई सारे बिंदु ऐसे लिए भी जाते हैं और हमारा भी ये पूरा प्रयास रहेगा कि जो हमारे विषय हैं उनमें से बहुत सारे विषय और हमारे नज़रिए से उसको लिया जाए। हमने इस पर हेल्थ का विषय लिया है, एनवायरनमेंट करके का विषय लिया है, लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट। अभी रोज़गार के बड़े मुद्दे हैं, उसका विषय लिया है कि हम कैसे नए तरीके के रोज़गार भी सृजित करें और पुराने से भी प्रेरणा लें। आर्ट और क्राफ्ट का विषय लिया है, ह्यूमन राइट्स एक बहुत ज़रूरी विषय है, उसका विषय लिया है हमने। इसके अलावा SDG 16+, यानी कि सबको पता है कि दुनिया में मुद्दे क्या हैं, पहले से पहले 15 गोल वो हैं, लेकिन उसे कैसे इफेक्टिवली लागू करें, तो उसके लिए एक विषय हमने लिया है। तो ऐसा कर, और हमने क्योंकि भारत के पास अध्यक्षता है तो ऐसे भी 2 विषय, जैसे सेवा का एक विषय है, सेवा का विषय हमने लिया है, वसुधैव कुटुंबकम की वर्ल्ड is one family, कि सारे दुनिया में एक परिवार की तरह कैसे करके कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन की बात सब करते हैं, लेकिन कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन तो तब होता है जब कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, लेकिन क्या कॉन्फ्लिक्ट होने से पहले उसे अवॉइड किया जा सकता है, इस तरह का विषय हमने लिया है। तो इन सारे विषयों पे पिछले 3 महीने से एकेडमिक लेवल पे, स्टेट के साथ मिलके, ब्यूरोक्रेसी के साथ मिलके, डेवलपमेंट सेक्टर्स में बहुत सारे लोगों के साथ मिलके पूरे देश में एक चर्निंग हुई और दुनिया से भी हमने पर्सपेक्टिव लिया। तो वर्किंग ग्रुप जो हमारे होते हैं प्रायोरिटी एरियाज, उसमें एक नेशनल कोऑर्डिनेटर होता है, एक इंटरनेशनल कोऑर्डिनेटर होता है। तो उसमें भारत का पक्ष भी आता है और जो दुनिया में जो G20 देश है उनका पक्ष भी आता है। उस पर पूरी एक चर्निंग हुई है। तो उस पर एक कॉन्सेप्ट नोट हम लोग एक प्राइमरी ड्राफ्ट बना, उस पर लगातार ऑनलाइन के कारण माध्यम से चर्चा होती रही और अब उस पर हम लोग अगले 2 दिन चर्चा करने वाले हैं, इसीलिए इसको इंसेप्शन कॉन्फ्रेंस कहा जा रहा है। ये चर्चा जारी रहेगी, ये पूरी प्रक्रिया का एक हिस्सा है। और उसके बाद अगले 4 महीने और हम लोग फिर जून में इसको पूरा पॉलिसी पैक तैयार करेंगे और एक डिक्लेरेशन भी लाएंगे और ये सारा चीज़ें 30-31 जुलाई को जयपुर में हम लोग उसे जारी करेंगे। तो उसकी शुरुआत आप एक तरीके से कह सकते हैं कि फॉर्मली nagpur से हो रही है। nagpur के लिए एक बहुत बड़ा अवसर है कि यहाँ पे इंसेप्शन कॉन्फ्रेंस हो रही है और nagpur में तमाम तरह के विचार, तमाम तरह के संगठन लंबे समय से काम करते हुए आए, तो इससे बेहतर कोई जगह हो नहीं सकती थी कि समाज कि क्या सोचता है, समाज की अपनी क्या समझ है, वो पर्सपेक्टिव, क्योंकि भारत अपने आप में भी अगर आप देखेंगे तो समाज केंद्रित व्यवस्था हजारों साल से रहा है। तो स्टेट और बिजनेस के साथ साथ समाज की क्या समझ है विभिन्न मुद्दों को लेके, उस पर हम लोग एक अपनी एक समझ बनाने के लिए यहाँ पे पूरे।
C20 के तहत 14 वर्किंग ग्रुप बनाए गए हैं। शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यावरण, तकनीक, पारंपरिक कला, लोकतंत्र, सतत विकास, रोजगार, मानवाधिकार, सेवा, वसुधैव कुटुंबक समेत 14 विषयों के मुद्दों पर चर्चा होगी। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के नामी विशेषज्ञ, शिक्षाविद, सिविल सोसाइटी संगठनों व वरिष्ठ सरकारी अधिकारियों सहित नीति निर्माता शामिल होंगे। C20 में शामिल प्रतिनिधि सेवाग्राम, दीक्षा भूमि, संघ भूमि, पेंच जहां चाहे दौरा कर सकते हैं। दौरे में यहां के सांस्कृतिक व ऐतिहासिक महत्व का अवगत किया जाएगा। INBCN news के लिए राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।